नमस्कार दोस्तों, I am sure कि आप सबने ये मुहावरा जरूर सुना होगा, जहर जहर को मारता है, पॉइजन किल्स पॉइजन। लेकिन यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज हुई है। covid-19, देखिए अब जहर है कि क्या है वो आप खुद डिसाइड कर लो, लेकिन यहां पर यह देखा गया है कि brazil के अंदर एक लार्जेस्ट snake है, one of the largest snake है, जिसके venom जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है covid-19 को रोकने के लिए। जी हां, ये आप न्यूज देख सकते हैं, venom from one of Brazil's largest snakes could be used as a tool in the fight against coronavirus. तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि साइंटिस्ट के द्वारा क्या स्टडी किया गया है, क्या फाइंड आउट किया गया है और ये किस प्रकार से एक बहुत बड़ा कदम हो सकता है covid-19 से लड़ने के लिए। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर study I Q dot com पर जाइए। जितने भी कोर्सेज हैं, चाहे आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, बहुत ही कम दाम पर सारे कोर्सेज आपको यहां पर मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं यहां पर एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए venom, venom जो I am sure, ये बेसिकली क्या होता है कि जो animals होते हैं, जैसे snake हो गया, स्पाइडर्स हो गए, वो जो सब्सटेंस निकालते हैं ना, जहर बेसिकली जिसको कहते हैं, उसको venom कहा जाता है। तो एक नया स्टडी किया गया है जिसमें यह पाया गया है कि जो brazil के अंदर एक लार्जेस्ट snake पाया जाता है, उसका जो venom है वो एक प्रकार से टूल की तरह साबित हो सकता है ताकि हम corona virus से लड़ सकें। जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने इसके बारे में एक साइंटिफिक जर्नल है जिसका नाम है मॉलिक्यूल्स, उसके अंदर इसको पब्लिश किया। तो चलिए इस venom के बारे में थोड़ा जानते हैं एग्जैक्टली है क्या। देखिए जिस सांप की हम बात कर रहे हैं इसका नाम है ज़ेरारकस पिट viper, ठीक है। तो ये नाम ध्यान रखिएगा। बेसिकली brazil के अंदर या फिर साउथ अमेरिका में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे snakes की प्रजातियां पाई जाती हैं अलग-अलग। इनफैक्ट कई सारे मूवीज वगैरह, एनाकोंडा हो गया, आपने सुना होगा। तो वैसे ही एक और यहां पर snake है, viper है, जिसका नाम है ज़ेरारकस, और ये करीब टू मीटर लंबा, दो मीटर लंबा के आसपास होता है और it is one of the largest snakes found in South America. तो इसका जो venom है उसके अंदर जो मॉलिक्यूल पाया जाता है, मतलब इस सांप के जहर के अंदर जो मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है वो कहीं ना कहीं जो corona virus की एबिलिटी है मल्टीप्लाई करने की, क्योंकि corona virus आप देखोगे कोई भी जो वायरस होता है अगर वो सिंपली बाहर पड़ा रहेगा तो उसका कोई वजूद नहीं है। corona virus तभी एक्टिव होता है जब वो आपके बॉडी में एंटर कर जाता है। एक बार बॉडी में एंटर कर गया तो उसको सपोर्ट मिल जाएगा और वो मल्टीप्लाई करने लगेगा। लेकिन जो स्टडी में ये पाया गया, अब स्टडी किसके ऊपर किया गया, जाहिर सी बात है कि जहर जो है वो इंसान के ऊपर तो डालेंगे नहीं, तो मंकी सेल्स के अंदर इसको डाला गया और देखा गया कि जो corona virus है उसकी जो एबिलिटी है मल्टीप्लाई करने की, बार-बार मल्टीप्लाई करता रहता है और फैलता रहता है, उसको 75% तक कम कर देता है ये जो जहर है। कौन सा जहर? डायरेक्टली नहीं, जहर के अंदर जो मॉलिक्यूल पाया जाता है उसके अंदर ये एबिलिटी है।
और इसकी वजह से यहां पर साइंटिस्ट के द्वारा यह बताया जा रहा है कि ये एक प्रकार का पहला एंटी कोविड ड्रग हो सकता है, क्योंकि अभी तक आप देखोगे जो इलाज है वो बेसिकली वैक्सीन ही बताया जा रहा है, मतलब पहले ही आप अपने आप को प्रिवेंट कर लो, वैक्सीन टाइप के लगाए जा रहे हैं। लेकिन कोविड होने के बाद ऐसा कोई आपने देखा होगा कोई बड़ा इलाज है नहीं, लेकिन ये जो ड्रग है वो वो काम कर सकता है, एक प्रकार का ड्रग बना सकते हैं हम इससे, और ये जो एबिलिटी है मल्टीप्लाई करने की उसको रोक सकता है। देखिए यहां पर जो ऑथर्स हैं, जो जिन्होंने इसके बारे में फाइंड आउट वगैरह किया, उनका यही कहना था कि corona virus के अंदर जो प्रोटीन पाया जाता है उसको एक प्रकार से ये किल कर देता है, ये जो जहर है वो उसी को किल कर देता है। इसीलिए मैंने आपको शुरुआत से कहा जहर को जहर मारता है, ऐसा समझ में आ रहा है। देखिए यहां पर जो venom का मॉलिक्यूल है ना, उसको भी थोड़ा समझने की आवश्यकता है। ये मैंने आपको बताया ना, venom के अंदर जो मॉलिक्यूल है वो मदद करता है corona virus को रोकने के लिए। तो देखिए ये जो मॉलिक्यूल है it is composed of chain of amino acids, ये आपने पढ़ा भी होगा पहले I am sure. इसको कहा जाता है पेप्टाइड, ठीक है, जो जो चेन होता है ना एमिनो एसिड्स का, तो वो बेसिकली मॉलिक्यूल जो है वो उसी से बना होता है। तो ये मॉलिक्यूल क्या करता है, corona virus का जो एंजाइम है जिसका नाम है पीएल प्रो, पीएल प्रो बेसिकली अगर आप देखोगे इसी की वजह से वायरस जो है वो मल्टीप्लाई करता रहता है। आई होप कि आप समझ रहे होंगे, वायरस एंटर किया आपके बॉडी के अंदर, तो वायरस के अंदर ये वाला जो एंजाइम होता है पीएल प्रो, ये मदद करता है वायरस को मल्टीप्लाई करने में, रिप्रोड्यूस, मतलब कई सारे यहां पर रिप्रोडक्शन होता है, तो वायरस बहुत ज्यादा हो जाता है। तो ये वाला जो मॉलिक्यूल जहर के अंदर है, snake के venom के अंदर है, वो वायरस के एंजाइम में पीएल प्रो में यहां पर कनेक्ट हो जाता है और उसको रोक देता है कि आप मल्टीप्लाई मत करो। अब देखिए ये ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यहां पर अब क्या है ना कि हम जहर, मतलब जो जहर का मॉलिक्यूल है वो दे रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं होगा कि कहीं वो जो जहर है वो, वो वायरस को तो रोक लेगा, लेकिन क्या हमारे बॉडी के अंदर हार्म करेगा। तो जो स्टडी में ये देखा गया कि वो जहर को तो रोक लेता है, लेकिन हमारे बॉडी के बाकी के जो सेल्स हैं उसको नुकसान नहीं पहुंचाता, उसको हार्म नहीं करता। इसी की वजह से ये जो पर्टिकुलर डेवलपमेंट है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। अब देखिए यहां पर अब कई लोग क्वेश्चन कर सकते हैं, आप, आप लोगों के मन में बहुत सारे इमेजिनेशंस आ रहे होंगे आई एम श्योर, क्योंकि मैं भी जब पढ़ा था मेरे में इमेजिनेशन आ रहा था कि अब क्या होगा, क्योंकि अब हमें क्या चाहिए। बेसिकली जो snake का venom होता है उसके अंदर जो मॉलिक्यूल पाया जाता है, और मॉलिक्यूल बेसिकली कैसे बना है, एमिनो एसिड जो मैंने आपको बताया, पेप्टाइड जिसको कहते हैं, तो ये पेप्टाइड कहां से मिलेगा, क्या हमें snakes को पकड़ना पड़ेगा, क्या उसको मारना पड़ेगा, कैसे पेप्टाइड मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, ऑलरेडी यहां पर जो साइंटिस्ट है उनको पहले से पता था कि इस venom का जो पेप्टाइड है, ठीक है, जो मदद करेगा corona virus को रोकने के लिए, उसके अंदर ऑलरेडी एंटीबैक्टीरियल क्वालिटीज पाई जाती हैं। लेकिन यहां पर जरूरी नहीं है कि हमें snake को पकड़कर ही वो पेप्टाइड मिले। बेसिकली साइंटिस्ट का यह कहना है कि लेबोरेटरी के अंदर, ठीक है, लैब्स वगैरह के अंदर जो पेप्टाइड है उसको मैनिपुलेट करके सिंथेसाइज किया जा सकता है, मतलब कि लैब के अंदर उस venom को प्रोड्यूस किया जा सकता है। तो जरूरी नहीं है कि हमें snake को पकड़ना है और फिर उसी से निकल लेगा, यहां पर लैब के अंदर भी उसकी मैन्युफैक्चर, उसको जो प्रोडक्शन है वो किया जा सकता है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है।
तो देखिए आगे चलकर इस पे क्या होता है, लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज बता दूं कि फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं चीज को कि venom को डायरेक्टली यूज नहीं करना है। venom डायरेक्टली मदद नहीं करता है covid-19 से लड़ने के लिए। venom के अंदर जो मॉलिक्यूल पाया जाता है, जो पेप्टाइड मैंने आपको बताया, वो यहां पर वर्क करता है। और इसी की वजह से आगे अब जो अगला स्टेप होगा साइंटिस्ट का, वो यही देखेंगे कि जो अलग-अलग डोजेज हैं इस मॉलिक्यूल का, वो किस तरह से कोविड के ऊपर परफॉर्म करता है। यहां पर जो साइंटिस्ट हैं वो ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि क्या ये अगर जो मॉलिक्यूल है, जो पेप्टाइड मैंने आपको बताया venom, ये अगर हमारे बॉडी के अंदर आ जाता है तो क्या ये corona virus को रोकने में भी मदद करेगा। अगर ऐसा प्रूव हो जाएगा तो इससे दो चीज हम कर सकते हैं, एक तो इंफेक्शन के बाद भी ये मदद कर सकता है और इंफेक्शन के पहले भी यहां पर हम उसको प्रिवेंट करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमने ये venom ले लिया उसके बाद corona virus आया और उसको रोकने में ये सक्षम हुआ तो ये भी फायदा मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको सब कुछ इससे रिलेटेड समझ में आ गया होगा। लेकिन इसका सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए अभी जो भी कुछ हो रहा है वो थोड़ी सी चिंताजनक वाली चीजें हैं। आप चिंताजनक क्यों है? रिसेंटली बहुत सारे स्टडीज किए गए थे, उसमें यह पाया गया कि जो भी वैक्सीन इस समय मौजूद है विश्व के अंदर, उसकी जो क्षमता है, एबिलिटी है, जिसको आप इफेक्टिवनेस कहते हो कि इस पर्टिकुलर वैक्सीन का इफेक्टिवनेस 93% है, इसका 86% है, तो ये देखने को मिल रहा है कि 6 महीने के बाद इन वैक्सीन की इफेक्टिवनेस कम होती जा रही है। जैसे कि जो फाइजर वाला वैक्सीन है उसको सेकेंड डोज लेने के बाद अगले कुछ महीने के अंदर 88% से इसकी क्षमता 74% हो गई। एस्ट्राजेनेका वाली वैक्सीन का 5 महीने के अंदर जो इफेक्टिवनेस है वो 77% से गिरकर 67% हो गई। और इसीलिए बहुत सारे देश यहां पर जो तीसरा जो डोज है, जो बूस्टर डोज जिसको कहा जा रहा है, वो भी देने की तैयारी कर रहे हैं। तो वैक्सीन अब कितना सक्सेस हो पाएगा, क्या है नहीं है, लेकिन डेफिनेटली देखो ये फायदेमंद तो है, लेकिन उसकी इफेक्टिवनेस थोड़ी सी कम हो रही है। तो इस केस में यहां पर अगर ये वाला भी चीज प्रूव हो जाता है और आगे चलकर ये डेवलप होता है तो डेफिनेटली इससे फायदा मिलेगा। जाने से पहले, क्योंकि हम snakes की बात कर रहे हैं, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, जो snake है वो इवॉल्व कहां से हुआ है, क्या आपको पता है? मतलब ये किसका रिलेटिव है, क्या आप बता सकते हो? काफी इंटरेस्टिंग है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका सही उत्तर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन करें, simply you have to download our app, वहां पर जितने भी कोर्सेज हैं बहुत कम दाम पर आपको मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.